हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका, मैं रोशन, आपको पढ़ा रहा था कक्षा 10 की रासायनिक में गया, तो सबसे पहले मैंने आपको टॉपिक्स बताएं थे, क्या-क्या आपको आने चाहिए, होप आपने उसे पढ़ लिया होगा, फिर हमने सीखा था रासायनिक और भौति कदर की रासायनिक अभीक्रिया का अर्थ क्या होता है, फिर हमने कुछ रोज मारा की जिन्दगी की अग्जांब्लस भी देखे थे, फिर हमने रासायनिक अभीक्रिया को संतूलित करना सीखा था, उसका महत्व जाना था, और आपको कुछ क्रिशेंस भी दिये थें, बोब वेसिकली रासायनिक अभिक्रियां वह-पांच प्रकार की होती है, आईए देखते हैं. तो हम पढ़ेंगे ज़से सबसे पहले , यह हो गिया रासायनिक अभिक्रियां के प्रकार तो सही योजन अभी करिया जिसे हम अंग्रेजी में combination reaction भी कहते हैं साइड में right side में अंग्रेजी नाम लिखे होई, अब फिर दूसरे में हम पढ़ेंगे व्योजन अभी करिया या उप खटन भी कहते हैं फिर हम पढ़ेंगे विस्थापन अभी करिया फिर द्वीवीस्था का नविग लिए, और फिर उकचयन एवं अपचयन अभी लिए, जिसे हम oxidation एवं reduction भी कहते हैं, यह बहुत important है, भेली सब्सक्राइब बहुत important है. इसके अलावा भी दो और प्रकार के होते हैं दो और प्रकार जैसे उषन शेपी और उषन शोषी ठीक है एंडो-थर्मिक यह एग्जो-थर्मिक उसके बारे में भी पढ़ेंगे वो काफी आसान है ये सारे भी बहुत आसान है बस समझने की बात है तो बिल्कुल डरने की जरुवत नहीं समझाओंगा हम देख रहे थे रासाइनिक क्रियाओं के प्रकार तो उससे पहले हम कुछ पॉइंट्स और देख लेते हैं पॉर इग्जाम्पल मैं आपको यहां दिखाता हूँ जैसे यह क्यल्शियम उक्साइड प्लस एच्टू है ठीक है यह रेक्शन कर रहा है तो क्यल्शियम जो है अपना ऐसा नहीं यह क्यल्शियम के जगा सोडियम आज रहेगा ठीक है किसी क्या लिखा हुआ था किसी एक तत्व का पर्माणू दूसरे तत्व के पर्माणू में नहीं बदलता समझ रहे हैं ना यहां पर है ना दो को एक क्षियों के नी निए था निए अच्टेस्टे था निए हुगा है को डूसरे में ना तो कोई पर्माणू मिश्रान से बाहर जाता है ना ही बाहर से मिश्रान में आता है समझ रहे हैं जहाँ जिस कंटेनर में भी रियक्षेन हो रहा इस बीक जहां पर भी रिक्षन को रहा है ठीक है, अभी क्रीया हो रही है। वहां से कोई भी पर्मानु बहार नहीं जयीगा और नहीं आंदर दर आता है वास्ताव में वास्ताव में किसी रासायनी का अभी क्लिया में परमाणू के आपसी आबंध के टूटने से टूटने एवं जुणने से नए पदार्थों का निर्माण होता है होता क्या है अब हमने देखा कि एक एक तत्व को परमान दूसरे तत्व में नहीं बदलेगा तो होता क्या है कि आबंध तूटते हैं आबंध मतलब बॉंड्स आगे के चैप्टर में चैप्टर 3rd या 4th में चैप्टर 3rd में शायद है ठीक है आबंधों के बारे में है तो वहां पर आप तूटते हैं और फिर कैल्शिम और ऑक्सिजन जुड़े हुए थे एक आबंध से फिर वह तूट कर ठीक है और पानी बीजुड़ा होगा तो तूटकर फिर एक rearrangement होता है ठीक है समझ रहे ना तो ऐसे बनता है में तो आगे बढ़ते हैं फिर क्や है तो सबसे पहले हमने क्या देखा था यह देखिए है, सबसे पहले हमने देखा था, साइवजा नभी का लिया। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे साइवयजा नभी क्लियां। तो सईयोजन अभिक्रिया क्या होती है बहुत सिंपल है बता रहो होना है यह बहुत ज्यादा सिंपल है बिल्कुल मतलब आप आराम से समझ जाएंगे इसे ठीक है देखे ऐसी अभिक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद ध्यान रखेगा एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे सईयोजन अभिक्रिया करते हैं एक बार दुवारा में बढ़ता हूं ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक, ठीक है? ध्यान दीजिएगा, दो या दो से अधिक, अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का निर्मान करते हैं उसे सही मुझल अभिक्रिया कहते हैं, तो एक इक्जाम्पल देखते हैं, जैस यह से क्याल्चियम उक्साइड प्लस वाटर, क्याल्चियम उक्साइड को देखिए, कुछ-कुछ नाम आपको याद अठना पड़ेगा, कॉमन निम्स, बिना बुझा हुआ चुना भी करते हैं, क्या बनाता है, एक नया पता, क्याल्शियम हैड्रोक्स है, प्लस उष्मा, उष्मा मतलब हीट, अब समझी रहोंगे, थोड़ा गरम हो जाता है, जिस भी कंटेनर में क्या है, बुझा हुआ चुने में पानी डालते हैं, तो क्या होता है, कंटेनर गरम हो जाता है, जा पानी में बुझा हुआ चुना डालेंगें, तो गरम हो जाता है, ठीक है, इस तो यह तो एक उधारन हो गया, कुछ और उधारन देखते हैं, सेयोजन बहुत आसान है, सेयोजन अभी क्रिया के कुछ और उधारन, आपके जो मैंने फर्स्ट क्लास में बदाया था ना कुछ टॉपिक्स वह अगर आपके आपका बहुत अच्छे से क्लियर है ना, तो यह सब कुछ नहीं है, चुटकी में होगा, कोईले का अधारन, कार्बन प्लस ऑक्सिजन, क्या होगा, कार्बन ऑक्सिजन, जब जलाएंगे, ओविसली इधर एक खीट का सिंबल भी होगा, ट्राइंगल, ठीक है तो जब हम कोईले को जनाएंगे, तो क्या होता है, कार्बन ऑक्साइड बन जाता है, क्या होता है, कार्बन प्लस ऑक्सिजन जुड़के कार्बन ऑक्साइड बनाते हैं, यह भी होगया, सही होगया, तो सरल सब्दों में क्या बोल सकते हैं, सरल सब्दों में कह सकते हैं, कि जब दो या दो से अधिक पदार्थ तत्व हो या योगिक संयोग करके एककल उत्पाद का निर्माण करते हैं ऐसी अभी क्रियां को संयोजन अभी कहते हैं बहुत आसान समझना वहाएं कर लाके क्या उत्पाया योगी दूनों हो सकता है यह हो गया आपका ये का योगिक से ताथ देखे कारवनिक द तब यॉजन या उपगट गा बहुत आसान था चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे में हमने क्या देखा था वियोजन या उपगटन अभी किया अब सही होजन हमने क्या पढ़ा दो जुड़कर एक कर दो या दो से अधिक जुड़कर एक अलुग बाद कर निर्माण करते हैं अब हम यहां क्या देखेंगे एक पदार्थ नतलब एक आपका योगी तूटकर कई पदार्थों में कई उत्पार्थ प्रदान करेगा समझ में आ रहां देखेंगे एक अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकारक ठीक उल्टा संयोजन का उल्टा वियोजन ठीक है नाम से ही पता चलुआ है एकल अभिकारक तूटकर छोटे-छोटे उत्पार्थ प्रदान करता है उसे योजन अभिक्रिया कहते है प्रदान कुंगे समझ चाहिए कि तो रुट होता क्या है तो हम इसे तीन या हम यहां पर देखें कि तीन तरीके से उसे हम वियोजित कर सकते हुग घटन अभी क्रिया को हम यह कर सकते हुग तीन तरीका क्या है पहला हो गया उश्मय वियोजन अभी क्रिया ठीक है उश्मा के त्वारा किसी भी चीज को उश्मा बंसन बर्नर यह देख रहे हैं बर्नर यह डाइगराम में देखिए यह बर्नर से हम टेस्ट्व में लेकर वो यॉगिक लेकर ठीक है जैसे कि एक इग्जामपल लिए से बताता हूं यह हो गया फेरस सल्फेर डॉट 7H2 ठीक है इसको जब हम गरम करते हैं तो प्लस 7H2 हो जाता है फिर क्या होता है और जब हम गरम करते हैं पहले तो इसका water of crystallization इसे कहते हैं यह .7H2 हो पहले निकल जाता है ठीक है फिर उसके बाद क्या होता है यह FESO4 जो बचा है यह जो 7H2 है यह पहले vapor के form में निकल जाएगा भाब के form में निकल जाएगा ठीक है भाब बनकर निकल जाएगा फिर क्या होता है फिर जो salt बची है आपका उसे और जब हम गरम करते हैं और गरम होने देते हैं तब वो टूटकर क्या बजाता है फेरिक आपक्साइड लसलफर डायोक्साइड लसलफर ट्रैक्स यह तिंग तरह यह तो इसमें गरम किया ठीक है वाथनली खुली हुई है और यह तीनों निकल रहा है ठीक है सब्सक्राइब तो हम ऐसे देखते हैं अब क्या है देखीजी समझ में आया देखिए एकल अभिकारक टूटकर कई सारे उत्पाद दिए यहां पर एक और एक्जांपल कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम जलाते हैं तो कैल्शियम उक्साइड प्लस कार्बन डायक्साइड निकलता है ठीक है उश्मा प्रदान करते हैं जब भी इसका भी मतलब उश्मा प्रदान ही करना हुआ ठीक है ट्रैंगल परक नली पकड़ने वाली यह सब समझी रहे इस अब तो डायग्राम है एक और एक्जांपल देख लिजिए लेड नाइट्रेट को जो हम गरम करते हैं तो लेड आक्सा लेड आक्साइड और ऑक्सिजन तीनों हमें प्लता है ठीक है लेड नाइट्रेट को गरम करने के से फिर दूसरे तरीके से हम मैंने आपको बताया था तीन तरीका हम देखेंगे यहां पर तो पहला उश्मा के द्वारा उपघटन हो रहा है या उपघटन हो रहा है की नही या वियोजन भी बोल सकते हैं वियोजन हो रहा है उश्मा के द्वारा फिर देखेंगे विद्यूत के द्वारा उपघटन हो रहा है जैसे की एक रियाक्शन पानी को अगर आपको तोड़ना है अट्रोचन और ऑक्सिजन में तो आपको विद्यूत का प्रयोग करना आपको विद्यूत का प्रयोग करना इनोड होता है ज्याद़ के पास ऑक्सिजन आता है और का थोड के पास इसके डिटेल में हम नहीं चाहेंगे और का थोड के पास अबस्याल रहे है फिर हम तीसरा तरीका देखेंगे प्रकाश के और प्रकाश के द्वारा हुप हट जा में ईयोजन को तो सूरी के प्रकाश में Silver kloride दूसरे रंग का होकर Silver धातू बनता है एक एगे लिए यह सिलवर क्लुड़माइड होगे सूरी का प्रकाश जब उसके उपर पढ़ता है तो लिवाए फिर्लिवर और वैसा हिसलेवर ब्रॉमाइड सुरी के प्रकाष में जब होता है इसलिवर और भुटोग्राफिश फोटोग्राफिया पहले के जाँने आज तो डीटल के मरा हो गया पहले के जैश्यए निगिंटीभ निकाल रहते हैं फोटो होता था हुगा तो उस कि यह जो अभी क्रिया जो है यह concept होता था ठीक है exactly कैसे होता था मुझे याद नहीं है पर यह concept यह compound होता था और जब light पड़ता था तो तूटता था यह भी काफी interesting है तो यह पहले के photography में यह जो आज कल भी आपको मिल जाएगा वह सब्सक्राइब आगे बढ़ते हैं अब तीसरा क्या है विस्थापन अभी क्रिया ठीक है यह यह थोड़ा प्त्रेश्टींग है यह भी देखि कैसे होता है विस्थापन आभी क्रिया इसको बड़ा ध्यान समझेगा ठीक है पहला तो बहुत आसांता सामझना इसको बड़ा ध्यान इसमें क्या होता है विस्थापन अभिक्रिया वहरासायनिक अभिक्रिया होती है जिसमें ज्यादा अभिक्रिया शील्थत्व है ज्यादा अभिक्रिया शील्थत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है विस्थापन अभिक्रिया में धातुएं और अधातु दोनों भाग लेते हैं समझे रहे ना पहले यह है यह है उसका main definition ठीक है यहां से यहां क्या फिर से एक बार मैं पढ़ता हूँ विस्थापन अभिक्रिया वहर आसायनिक अभिक्रिया होती है जिसमें ज्यादा अभिक्रिया शिल्टत्व कम अभिक्रिया शिल्टत्व को उसके यॉगिक से इस्थापित कर देता है ठीक है जैसे कि सिंपल मैं समझाता हूँ बीस सी एक कंपाउंड है ठीक है एक तत्व है तो मानते हैं कि A जो है ज्यादा अभिक्रियाशी ठीक है और B से ज्यादा अभिक्रियाशी लेगए तो A क्या करेगा? B को बोलेगा चल भाग यहां से ठीक है? निकल जातू यहां से अब जो ज्यादा पाउड़फुल होगा कमजोर को तो धक्का मार के निकाल देता है न देखिए तो A जो आया B को बहार निकाल दिया क्योंकि A ज्यादा अभी क्रियाशील था तो A C बन गया अब एक एक एक्जांपल के तुरू देखते हैं यह सब डाइग्रम फोटो जो है मैंने आपका किताब से ही उठाई तो यह देखिए आईरन प्लस कॉपर सल्फेट ठीक है क्या होता है यंद क्रिया ज्याद ग्रॉज हाँ और खुद बैठ जाता है इस अंति है टो क्या होगा ए इसर अलशेल टीक है वैसे ले की क्यालेड्ड जादा क्छील ऑब English कॉपर से तो कॉपर को अब ढका मारता आ बिचारा कॉपर ठीक है और लेड ग्लॉरेड बना लेता है प्लस कॉपर कॉपर अलग को जाता है वैसे ही इसमें देखिए ब्रोमीन जो है यहां पर ध्यान दिजिएगा ब्रोमीन पोटेर्शियम को दर्काह नहीं मारेगा यूकि ब्रोमीन एक अधातु है ठीक है नॉन मिट प्लस जी जो लाइन है विस्थापन अभीकर धातु है एवं अधातु दोनों भाग लेते हैं ठीक है अभीकर अधातू को ब्लेते हुडे तो अब हम देखते हैं की क्या है कि क्या माजरा इसका कौन ज्यादा सक्ति शाली है दिखा जाए है कि कि है पहले आदातु का देख लेते हैं बहुत हचाने सबसे स्क्ति साली है坐た सुब फ्लॉरींग फिर आता है ढ़ Ein कि यह आपको याद रखना है और जब पिरियोडिक टेबल पढ़ेंगे तब यह को और अच्छे से समझ में आगा देगा क्यों जादा अभी क्लिया शील्या अभी तो आप याद रख लीजिए ज्यादा कोई मुश्किल नहीं है पहले फ्लोरीन, ग्लोरीन, ब्रोमिन, आयोड पिरियोडिक टेबल में देखेंगे तो उपर से निच्छा आता है अब यह आते हैं हम धातू पर दातू का इसे हम बोलते हैं रियाक्टिवडी सीरीज ओफ मेटल्स अंग्रेजी में मतलब देखिये ध्यान से क्या है सबसे पहले आता है पोटैशियँ मोस्ट रियक्टिव मेटल्स देखिये जो सीरीज है यह आता है हाइड्रोजन जो बैरियर है फिर उपर से नीचे घटते जाता है अभी क्रिया शील ता कमते जाती है समझ रहे जु़ूब अधिक अभी क्रिया शील तत्त्त या धातु और नीचे कमपिए तो अब देखते हैं सबसे ताकतवर कौन है? तो पोटाशियम सबसे ताकतवर है फिर आता है सोडियम, फिर आता है सब्सक्राइब को पता होना चाहिए लेड़ को पीबी लिखते हैं यह हो गया फिर आता है अपना हाइड्रोजन फिर आता है कॉपर सिल्वर है कॉपर सॉरी सिल्वर गोल दिया मर्क्यूरी ठीक है सिल्वर एजी एयू गुल्ड ठीक है और नीचे चाहिए तो प्लाटिनम भी एक आता है लाटिनम तो ये इसका एक एक्जामपल भी है मस्त कि जैसे लोहे के धातू में कॉपर सल्फेट हम लोग नहीं रख सकते हैं समझ रहे हैं क्या होगा एक लोहा का धातू है ठीक है लोहा का कंटेलर है पॉट है उसके अंदर हम कॉपर सल्फेट का सल्यूशन डाल रहे हैं यह नहीं हो सकता नहीं करना चाहिए वो तो सकता है डाल देगे तो क्या हो जाएगा वो देखते हैं क्या होगा कॉपर बना लेगा ठीक है और कॉपर अकेला तूट जाएगा तो क्या होगा आरन निकलने लगा देखिएगा ठीक है तो इसी के लिए हम लोग देखिए अब बरतन जो होता है हमारा पहले के जवाने में चांदी के बरतन सोने के बरतन भी हुआ करते थे हैं अगर आप जानते होंगे तो चांदी के बरतन सोने के बरतन की होते है क्योंकि अगर सोने का बरतन हम लेती है सौना तो किसी सी रियक्त नहीं करेगाosas Caure पर जनरली अगर डिस्प्लेस्मेंट रेक्शन नहीं होगा इस तरह का जो हम कुछ करेंगे विस्थापन अब करिया तो नहीं होगा ठीक है कि समझ रहे ना तो यह सीरीज भी आपको याद रखनी बस यहीं सीरीज याद रखनी फिर तो आप तुरंद निकाल लेंगे इसको धक्का मारना है किसको नहीं मारना है ठीक है वो तो आपको समझने आ जाएगा शलीए लास्ट देखी है दू विस्थापन अभीक रिया ठीक है यह यहाँने समझा ब्रवाल अब डू इस अपन confirm बिविस्थापन को हम लोग डबल डिस्प्लेसमें ये देखिए दूइस्थापन डबल डिस्प्लेसमें तो आते वापस अब देखिए ध्यान से ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो यौगिक दो नए यौगिक बनाने के लिए दो योगिक तत्वनी योगिक दो नए योगिक बनाने के लिए आयनों का आधान प्रदान करते हैं उन्हें द्वी विस्थापन अभिक्रिया करते हैं समझ मैं ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो नए योगिक बनाने के लिए आयनों का आधान प्रदान करते हैं उन्हें दूई विस्थापन अभिक्रिया करते हैं इसका भी फंड़ा समझते हैं इसको A, B, C, D को जरा ध्यान से समझते हैं आपको एक रूस दो पता होगा नहीं पता है तो बता देता हूं जैसे ही अगर कोई compound है योगिक है A, B ठीक है तो A जो होता हो प्लस वाला पार्ट होता है B जो होता हो माइनस वाला पार्ट होता है ठीक है तो इसमें होता क्या है द्याद दीजेगे दिया एबी प्लस दी तो किसी भी योगी को हम ऐसे लिखते हैं हाँ डैंले कटायन वाला लिखते हैं फिर एणायन वालों लिखते हैं पहले प्लस वाला लिखते हैं फिर माइनस वाला तो A B plus C B ennial is aρά करता है to a or d मिल जाते हैं और और Shled तो ध्यान से देखिए गाई है यह विडित मिलकर और यह बनातक सी मिली बीए आप ental रुत क्यों यह नहीं कि यहां पर देखिए मैं ने मताया यूगिक को जब भी हम लिखते हैं तो पहले कैटायन क्वास पाट लिखते हैं तो तो और ये धनात्मक großer ठीके church घंणात्मक कीया। ये प्लस, धीक है ये मारीनस ये मायनस वाला पाट तो ये जब B और C जब वाला पाट पेहले तो धनात्मक वाला पाट आएगा प्लस वाला पाट तो इसी के लिए सीह भी लिखते हैं उससे संफचे रहें तो ये ध्यान देजीएँ कि तो वैसे तो इसक्राइए और मिल जाता या भी चाने पर्शाए है तो ये सब्सक्राइल इस दो प्रकार प्राव क्यों में तो थे हैं आए Всzech परकार को यह शबंद कर नहीं किया ठीक है तो एक एक करके समझते हैं मेनली ये दो टैक का होता है और शेपन दो प्रमुख प्रकार होता है इसे इसके ठीक है दीविस्थापन के तो आप शेपन में क्या होता है दो लावन अभी किया करते हैं जैसे इसे एक एक्जांपल देता हूं सोडियम स्फेट प्लस बेरियम ख्लोराइड ठीक है तो आप शेपन अभी क्रिया इसमें क्या बाता है इसे हम इंगलिश में अंग्रेजी में प्रेसिपिटेशन रियाक्शन भी कहते हैं एक अप शेप बच जाता है ठीक है अप शेप अप श तो सोडियम सलफेट प्लस बेरियम क्लॉरेट जब रियाट करता है तो यह इसके साथ गया बनाया था तो बनाया 2-nacl यह देखी बना फिर यह संतुलित तो करना आपको आता है बेरियम सलफेट तो यह हो गया बेरियम सलफेट ठीक है तो इसमें से क्या होता है एक अवक्षेप होता है अवक्षेप मतलब क्या होता है जो आविलय पदार्थ जो पानी में घुलता नहीं है अगर आप लवन ले रहे हैं दो लवन ले रहे हैं तो दो सॉल्ट ले रहे हैं दोनों को एक्वेस में लेना होगा पानी में घोल कर लेन जाता है पहले दोनों गुला हुआ था अब जैसे एक को दूसरे में डाते हैं वो नीचे बैड़ जाता है तो यह आवी लेपल हाथ है यह प्रेसिपिटेट कर जाता है एक और एक्जामपल देखते हैं जैसे अब इसे देख लेते हैं यह देखी एक प्लस वाला है एक मैंस वाला है एक प्लस वाला है काई देंस उत्व हैं कि एक इसे मिलें तो कि मुझे उसे चाहिए कि मदलब सीवी वाला पार्ट यह दिखिए यह सीमी वाला पार्ट है तो इसे मुझे बार में लिखना चाहिए चली कोई इनी फरह नहीं पड़ता तो यह हमने संजा है अब समझते हैं, उदासी नी करना मिक्रिया, उदासी नी करना मतलब उदास करते हैं, इसमें क्या-क्या पाट लेते हैं, जो शार होता है और जो अमल होता है, वो पाट लेता है, ठीक है, और इस अभी क्रिया का एक इंपोर्टन चीज ये है, कि शार और अमल, जब तोनों मिल कि अबनता है और पानी रिकलता है ठीक है तो ही हम देखेंगे यह दिखा हुआ है शार प्लस अमल क्या देता है लवन पलास हटू में एक एक्जामपल देखते हैं न पधिया है एक इसिड बेस और एसिड दोनों को पानी में गोल के लिए हैं ये तो हुआ है फिर क्या बनाता हो एक एक प्या बना दा जीत जो हम नमर खाते हैं आ उस उसमें मेजर ओंपवनेंट एक आप पानी, ठीक है, तो उदास हो गया है, मतलब क्या बोलते हैं, जब आपको मैं acid-base वाला chapter जब आप पढ़ेंगे, तो उसमें एक pH का concept होता है, तो आपको समझ में आएगा तो उदास ही करने से क्यों बोलते हैं, वहां पर भी पढ़ेंगे हैं, तो यह हमने समझा, उदास ही करना भी किया, फिर देखते हैं, और इन दोनों के अलावा भी टाइप का हो सकता है, जैसे कि यह देखें, लिए हैं, जैसे करें, इसमें ऑपके सिल्पाइड प्लस अस इन एक भी आ करेंट आ हैं अंग यह दोट槃च यह गाया हम इंग क्रोशा किसमें, तो ज़बनी थ्यू पानवा मेँ तो तो आपकीी लिए सिल्सपाइड प्लूट। जोल्टारियों में इसमें, क्समें गया हम आप टुस सरे वें अंडे अंडा का स्मेल आता है यह बहुत फेस्मेल इसका अच्छा नहीं होता है तीव को बहुत गंदा पेस्ट अब यह जींक सवा सिंग लॉए अपकर दो नहीं है जींक प्लस क्लॉरीं अजीन प्लस बन गिया ना है अब बोलेगे कि भाया आप तो बताएं थे कि cb होता है cb मतलग hs लिख देंगे ऐसा नहीं होता है यह क्या compound बनाएगा यह आपको समझ ना होगा यह वैलंसी से पता चलेगा इसे हेच का वैलंसी प्लस वान इए कि कैसे बनेगा यह नीचे आता है इधर और यह नीचे आता है इधर ठीक है तो यह सब आपको पता होना चलिए बीच बीचिए में बता देता हूं ऑं यह मैंने फिर्स्ट क्लास में बताया था असान हो जाएगा पड़ना ने तो आपको याद अठना पड़ेगा और यही अगर आपको आता होगा वैलंसी तो आपको याद अठने के जरुवत भी आपको पता है है तो आपको वैलंसी पता है ठीक है वैलंसी जब पता है आपको तो आप सही हो जगता पता है ठीक है बैलंस यानि सही हो जगता आपको पता है तो आप तुरांद निकाल लेंगे फॉर्मूला आपको यादर्ट में की जरूवत नहीं है ना वहीं पर देखें इसके साथ वो उसके साथ और तुरांद निकाल लिए अब यहां पर भी ZNCl2 कैसे हो गया जिंक यह आपको एक्सपेक्ट करता हूं बता हो और क्लोरिन का माइनस वान होता है ठीक है तो यह वान नीचे आया तू इधर आया तो ZNCl2 समझ रहे हैं तो यह साथ नाइन्थ क्लास की चीज़े है नाइन्थ क्लास की बता दिया हूं तो हमने देखा ठीक है तो आज हमने क हमने अभी क्रिया के कितने प्रकार हतने हैं पहले वह जाना फिर हमने देखा चार प्रकार के अभी क्रिया हो ठीक है रिमिस योजन जिसमें जूडता है जूडकर एक एकल पताद है फिर योजन एकल अभिकारत टूटके विभिन उतपाद बनते है relationship विस्थापन फिसेये को निकालता है जो ज़ाले अभिकरियाशिल होता है जो ज़ीएधा प्रकार होते उद्ष नहीं प्रीन एक तो इसमें प्रेसिपिटेड बनता था खेप अखेप अखेप अगड़े फिर हमने दूसरे में देखा अधासी नी करने तरिया नूट्रील आएशिंग अमलोर यह शार और यह अम लिमेटकर लावन और पानी बना तक फिर एक उन दोनों के अलावा भी हमने कि फैनली तो यह हमने पढ़ा और बाकी का जो है ऑक्सिडेशन रिडाक्शन रियाक्शन वह हम वह काफी इंपॉर्टेंट है उसलिए भी टाइम लगेगा इसलिए हम उसे अगले क्लास में कवर आप करेंगे और चाप्टर को समाप्त करने कोशिश करेंगे दन्यवाद बाए बाए बा